Question number 8 है हमारे पास, इंतहाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखें, ये जितना बड़ा सवाल है उतना ही मुश्किल सवाल है, लेकिन आप मेरे साथ करेंगे तो ये मुश्किल नहीं होगा इंशाल्लाह। अब देखें, अब सबसे पहले क्या है, if sine alpha four over five and cos beta बराबर है forty over forty one where zero less than alpha and alpha less than pi over two. अब देखें, पहले तो ये देखें ये किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, pi over two means one eighty over two, two one time two and two nine time eighty. तो इसका मतलब क्या है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। इधर मैं लिख देता हूं, यहां पे हमारे पास ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। इसी तरह beta less than pi over two, तो ये भी हमारे पास किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। अब आप जानते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में जितनी भी आइडेंटिटीज हैं वो सारी की सारी क्या है, पॉजिटिव। हमें प्रूफ क्या करना है, alpha minus beta equal to one thirty three over two zero five. Show that, हमें प्रूफ क्या करना है, sine alpha minus beta equal to one thirty three over two zero five, यानी कि ये हमारे पास आंसर आना चाहिए, sine alpha minus beta equal to one thirty three over five. अब देखें, अब हमारे पास दो आइडेंटिटीज हैं, एक है साइन एक है कोस। अब हमारे पास दो आइडेंटिटीज हैं, यहां पे हम करेंगे अपना रफ वर्क, ठीक है, यहां पे करेंगे अपना सोल्यूशन। अब देखें, हमारे पास फिलहाल के लिए अभी दो आइडेंटिटीज हैं, कौन सी वाली, साइन अल्फा इक्वल है फोर ओवर फाइव एंड इसी तरह कोस बीटा इक्वल है फोर्टी ओवर फोर्टी वन। और देखें साइन अल्फा माइनस बीटा का फार्मूला क्या है हमारे पास, साइन अल्फा माइनस बीटा का फार्मूला है हमारे पास sine alpha into cos beta minus cos alpha into sine beta, C S C C S, ठीक है। अब देखें हमारे पास जो आइडेंटिटीज गिवन है वो पुट करते हैं। हमारे पास साइन अल्फा की वैल्यू गिवन है, क्या है भला, फोर ओवर फाइव, और कोस बीटा की वैल्यू गिवन है हमारे पास क्या है, फोर्टी ओवर फोर्टी वन। क्या चीज गिवन नहीं है हमारे पास, कोस अल्फा भी गिवन नहीं है, साइन बीटा भी गिवन नहीं है। तो हम सिंपल क्या करेंगे, साइन अल्फा तो गिवन है और कोस बीटा गिवन है, इसी तरह कोस अल्फा और कोस बीटा नहीं गिवन। अब कोस अल्फा और साइन बीटा को कैसे ड्राइव करेंगे, यहां पे हम लिखते हैं कोस अल्फा। अब कोस अल्फा किसके बराबर है हमारे पास, बेस ओवर हाइपोटेन्यूज। अब देखें, अब इसको हम पाइथागोरस आइडेंटिटी लगाते हैं तो हमारे पास पाइथागोरस आइडेंटिटी क्या है, वो है सिंपल हमारे पास हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर ओवर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। गिवन क्या है हमारे पास, परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर क्या है 4, हाइपोटेन्यूज क्या है 5। फाइंड क्या करते हैं, यहां से बेस की वैल्यू फाइंड करते हैं। हमारे पास हाइपोटेन्यूज है 5 का स्क्वायर इक्वल बाय परपेंडिकुलर है 4 का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। यहाँ पे क्या हो गया 25 16 प्लस बेस का स्क्वायर, 25 माइनस 16 इक्वल आ गया बेस का स्क्वायर, 9 इक्वल बाय बेस का स्क्वायर, यहाँ पे बेस आ गया हमारे पास 3। अब देखें हमने क्या चीज फाइंड करनी थी, कोस अल्फा। कोस अल्फा हमारे पास क्या आ गया सिंपल 3 ओवर 5। अब देखें कोस अल्फा आ गया। ये एक चीज आपने याद रखनी है, अल्फा के सेंस में आपने अल्फा ही निकलेगा, बीटा के सेंस में आपके पास बीटा ही निकलेगा। अब देखें कोस अल्फा हमारे पास क्या आया है, सिंपल हाइपोटेन्यूज क्या है 5, इधर क्या आ गया 3 ओवर 5। इसी तरह साइन बीटा, साइन बीटा को हमारे पास गिवन है, कोस बीटा गिवन है, कोस बीटा गिवन है, इसी की हेल्प से हम निकालते हैं साइन बीटा निकालते हैं। अब वो कैसे, अब देखें कोस हमारे पास क्या होता है, बेस ओवर हाइपोटेन्यूज। एक राइट एंगल ट्राइंगल ड्रा करते हैं, रफ वर्क में बच्चों ये सारा काम करना है, ठीक है। ये हमारे पास क्या गिवन है, बेस, बेस क्या है 40, हाइपोटेन्यूज क्या है 41। तो फाइंड क्या करना है, परपेंडिकुलर फार्मूला लगाते हैं, पाइथागोरस परपेंडिकुलर प्लस बेस का स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज क्या है 41 का स्क्वायर इक्वल परपेंडिकुलर फाइंड करना है, इक्वल बाय बेस का स्क्वायर इज 40 का स्क्वायर। 41 का स्क्वायर लें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 41 का स्क्वायर लिया तो ये हमारे पास आ गया 1681 इक्वल बाय बेस का स्क्वायर प्लस 40 का स्क्वायर क्या आ जाएगा 1600। आप देखें ये 1600 इधर प्लस में है, इधर आके क्या हो जाएगा माइनस में, तो हमारे पास परपेंडिकुलर ये आपने 1600 में से 81 बाकी बचा परपेंडिकुलर, ये हमारे पास पी आ जाएगा 9। आप देखें हमारे पास साइन क्या होता है, साइन होता है हमारे पास परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेन्यूज। अब देखें परपेंडिकुलर क्या आ गया हमारे पास 9, यहाँ पर परपेंडिकुलर क्या आ गया 9 ओवर हाइपोटेन्यूज क्या आ गया हमारे पास 41। देखें सिंपल बेस की वैल्यू भी आ गई, साइन बीटा की वैल्यू, साइन बीटा की वैल्यू हमारे पास क्या आई 9 ओवर 41, 9 ओवर 41। सिंपल मल्टीप्लाई किया दोनों को, 40 को 4 के साथ मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 40 को मल्टीप्लाई किया 4 के साथ तो ये आ जाएगा 160, 41 को 5 के साथ मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आ जाएगा 205 माइनस नाइन थ्री दा ट्वेंटी सेवन ओवर 41 को 5 के साथ मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास क्या आ जाएगा सिंपल 205। अब इन दोनों का एलसीएम लिया, एलसीएम लेके 205 160 माइनस 27 160 माइनस 27 को हमने माइनस किया तो हमारे पास 133 ओवर 205। अब देखें हमने प्रूव क्या करना था, साइन अल्फा माइनस बीटा को प्रूव करना था 133 ओवर 205, आंसर आ गया 133 ओवर 205। ठीक है, ये हमारे पास सारा आप बच्चों आप लोगों ने रफ वर्क लाजमी करना है और ये हमारे पास ओरिजिनल होगा।